नमस्कार, आइए दोस्तों बात करते हैं कम कीमत में शानदार गाड़ी आपको मिलती है hf deluxe, जिसमें कि आपको मिल जाती है पैंसठ के पार तक की माइलेज। थोड़े से बदलाव हो सकते हैं फ्यूल की डेंसिटी कैसे आप गाड़ी चलाते हैं। साथ ही दोस्तों आपको बता दें इसकी मेंटेनेंस कॉस्ट बहुत कम आती है और आपको इसकी रीसेल वैल्यू भी बहुत अच्छी मिल जाती है। तो आज हम बात करेंगे self start के बारे में, किक भी आपको इसमें इंक्लूड किया गया है। नई ऑन रोड कीमत क्या चलेगी, तीन तरह का downpayment और महीने की emi के साथ आपके राज्य की नई कीमत क्या चल रही है। टेक्निकली आपको मिलता है नाइन्टी सेवन पॉइंट टू सीसी का एक्सेसेंस का एफआई इंजन। self start की नई एक शोरूम कीमत है छियासठ हजार पाँच सौ। रजिस्ट्रेशन के आपको शामिल करने पड़ेंगे आठ हजार। इंश्योरेंस के आपको देने पड़ेंगे पाँच हजार दो सौ रुपए। ऑन रोड कीमत आपको पड़ेगी उन्यासी हजार आठ सौ रुपए से लेकर बेरासी हजार तीन सौ रुपए के अंदर ही। आगे मैं पॉपुलर आज की कीमत बताने वाला हूँ। पहले downpayment की हम बात करेंगे, कम से कम आप कर सकते हैं बाईस हजार रुपए तक की भी downpayment. इतनी पेमेंट करने पर लोन अमाउंट आपको लेना पड़ेगा फिफ्टी सेवन थाउजेंड का बारह परसेंट ब्याज दर के हिसाब से। दो साल के लिए मंथली किस्त आपकी बनेगी दो हजार सात सौ रुपए की। ढाई साल की हम बात करेंगे दो हजार दो सौ। तीन साल की हम बात करेंगे एक हजार नौ सौ बीस रुपए आपकी मंथली किस्त यहाँ पर बन रही है। आप अगर करते हैं थर्टी फाइव थाउजेंड की downpayment, लोन अमाउंट आपको लेना पड़ेगा फोर्टी फोर थाउजेंड का। बारह परसेंट ब्याज दर के हिसाब से दो साल के लिए मंथली किस्त आपकी बनेगी दो हजार एक सौ रुपए की। ढाई साल की हम बात करेंगे एक हजार सात सौ। तीन साल की हम बात करेंगे चौदह सौ नवासी रुपए आपकी मंथली किस्त यहाँ पर बनेगी। अगर आप अपनी emi को और भी कम करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं पैंतालीस हजार रुपए तक की फिर downpayment. इतनी पेमेंट करने पर लोन अमाउंट आपको लेना पड़ेगा चौंतीस हजार रुपए का। बारह परसेंट ब्याज दर के हिसाब से दो साल के लिए मंथली किस्त आपकी बनेगी सोलह सौ उनचालीस रुपए की। ढाई साल की हम बात करेंगे तेरह सौ उनचास रुपए। तीन साल की हम बात करेंगे ग्यारह सौ छप्पन रुपए आपकी मंथली किस्त यहाँ पर बन रही है। अभी आपको इसकी बिहार के पटना में ऑन रोड कीमत चलेगी अठहत्तर हजार पाँच सौ, गुजरात के गांधीनगर में सतहत्तर हजार दो सौ, हरियाणा के फरीदाबाद में पचहत्तर हजार आठ सौ, झारखंड के रांची में अठहत्तर हजार, उड़ीसा के भुवनेश्वर में अठहत्तर हजार नौ सौ, राजस्थान के जयपुर में अस्सी हजार, छत्तीसगढ़ के भिलाई में उन्यासी हजार, महाराष्ट्र के नवी मुंबई में इक्यासी हजार दो सौ रुपए। अगर आप रहते हैं दोस्तों इनके अलावा दूसरे भी राज्य में तो आपको कुछ रुपए का ही अंतर देखने को मिल सकता है। साथ ही आपको बता दें हमने यहाँ पर शामिल नहीं किए हैं कोई भी एक्सेसरीज के चार्ज और न ही दोस्तों शोरूम से हमने किसी भी हेलमेट को लिया है। तो आप अगर ये सब काम नहीं करते हैं यही ऑन रोड कीमत रहने वाली है। अपने सवाल आप comment करिए दोस्तों। आगे हम बात करेंगे, इसमें आपको बहुत सारी वेरिएंट देखने को मिलती है, सभी की कीमत क्या है जानने के लिए सब्सक्राइब करिएगा चैनल को। Thanks for watching, stay tune with Pawan.